Hello friends, welcome back to again हमारे यूट्यूब चैनल। आज आपके लिए बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है बाजू के लिए। उम्मीद करती हूँ आपको बेहद पसंद आएगा। पूरा ट्यूटोरियल करेंगे बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले हमें cutting करनी होगी कैनवास पेपर पर डिज़ाइन के लिए। तो मैंने कैनवास पेपर लिया हुआ है, आपके पास पेस्टिंग या बुकरम है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके ऊपर cutting करने के पहले मैं आपको इसकी मेजरमेंट बता देती हूँ। इसकी चौड़ाई हमने यहाँ पर रखी हुई है आठ इंच और इसकी लंबाई है हमारी यहाँ पर थर्टीन इंच। सबसे पहले मार्किंग करेंगे नीचे वाली साइड से, यहाँ से निशान लगाएंगे टू इंच पर। यहाँ से भी हम टू इंच पर ही मार्क कर लेंगे और इनको आपस में मिलाकर एक स्ट्रेट लाइन बना देंगे। इसी लाइन पर आपको मार्क करना है टू इंच के गैप पर टू इंच, यहाँ पर भी टू इंच। हमने एट इंच टोटल लिया था तो यहाँ पर लगभग चार पोर्शन हमारे बन जाएंगे। यहाँ पर देखिए वन इंच हम एक्स्ट्रा छोड़ देंगे ऊपर cutting के लिए और बारह इंच का पोर्शन हमारा बच जाएगा। तो बीच वाला ये वाला पोर्शन बचेगा दस इंच का। इसके चार हिस्से आपको कर लेने हैं। ये करीबन आएगा ढाई इंच। ढाई इंच पर ही हम यहाँ पर मार्क कर लेंगे तो ये चार पोर्शन हमारे यहाँ पर बन जाएंगे। जो नीचे वाले पोर्शन हैं उनमें मार्किंग करेंगे तो यहाँ से ले लेते हैं हम वन एंड हाफ इंच। सभी में वन एंड हाफ इंच लेंगे और इस तरह से इसमें कर्व बना देनी है। इन सभी में ही आपको कर्व बनानी है। यहाँ पर भी आप जो ऊपर वाला पोर्शन है इसमें भी इसी तरह के डिज़ाइन बनाने हैं तो उसके लिए यहाँ पर भी आ, इसी तरह से मार्क कर देंगे। मुझे लगता है थोड़ा छोटा होगा, इसको बड़ा कर लेते हैं। वन एंड हाफ इंच में लिया था पहले वाला, तो इसको भी वन एंड हाफ इंच में ही ले लेते हैं। सभी को बिल्कुल इक्वल साइज़ का ले लेंगे। यहाँ पर भी सभी में वन एंड हाफ इंच पर मार्किंग कर लेते हैं। जैसे नीचे वाले में हमने कर्व बनाए थे, सेम उसी वे में हमें यहाँ पर भी ऐसे ही कर्व बना देने हैं। इसकी cutting के लिए एक्स्ट्रा लेना होगा हमें, तो यहाँ से वन इंच पर मार्क कर लेते हैं। स्ट्रेट लाइन लेंगे, एक्स्ट्रा में कर्व नहीं डालने, उसमें बिल्कुल स्ट्रेट लाइन लेना है इस तरह से। इस वाले पोर्शन में भी हम इस तरह से लगभग स्ट्रेट लाइन में इसको कट कर लेंगे। अब इसको देखिए यहाँ से बाहर से कट करना है और ये वाला अंदर वाला पोर्शन कट करना है। बिल्कुल अच्छे से फिनिशिंग के साथ आपको ये करना है।
फ्रेंड्स, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती हूँ आपको हर स्टेप बिल्कुल अच्छे से एक्सप्लेन करने की। तो उम्मीद करते हैं आप भी वीडियो को पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसे ही बहुत सारे designs हमने अपने चैनल पर डाले हुए हैं। इसके साथ ही हमने बहुत सारे ट्यूटोरियल्स भी अपलोड किए हुए हैं बेसिक ड्रेसेस के, तो उनको भी एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। बहुत ही ध्यान से अच्छे से इनको कट करना है, सभी को इक्वल। और यह बीच से देखिए थोड़ा ज़रूर छोड़ना है आपको, ये कोना जो मैं छोड़ रही हूँ, नहीं तो ये आपके बहुत ही बीच में से आप इसको एडजस्ट नहीं कर पाएंगे बाद में। देखिए यहाँ पर हमने इसको कट करके कंप्लीट कर दिया है। इनको साइड कर लेते हैं। अब इसको आपको एक फैब्रिक के ऊपर रखना है। अगर आपने पेस्टिंग ली हुई है तो इसके ऊपर इसको रखेंगे और चारों तरफ से सिलाई लगा देंगे। लेकिन हमने यहाँ कैनवास पेपर लिया हुआ है तो ये प्रेस की मदद से इसलिए इसको सेट कर सकते हैं हम। इनको अच्छे से सेट करना है। जो बीच में आपको कॉर्नर है ये वाले मिलने चाहिए। इसको प्रेस कर लेते हैं। प्रेस करने के बाद देखिए ये इस तरह से हो जाएगा, बिल्कुल एडजस्ट चारों तरफ से। इसको हम अब इजीली अपने स्लीव्स के ऊपर लगा सकते हैं। ये वाला फैब्रिक हमने अलग लिया हुआ था। इसको कट कर लेते हैं। यहाँ से आधा इंच का हमें करीबन इसमें मार्जिन छोड़ना होगा। ये देखिए इसको हमने कट कर लिया है। यहाँ कॉर्नर्स पर कट लगा लीजिए ताकि हमें जब मोड़ कर सिलाई लगाएं इस तरह से तो दिक्कत ना हो। यहाँ पर हमें बड़े पैर वाली सिलाई लगानी है। ये कॉर्नर से देखिए कट करने के बाद हम इजली इसको मोड़ सकते हैं। यहाँ पर भी कॉर्नर्स पर अच्छे से फोल्ड करेंगे और पूरे में आपको सेम इसी वे में सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद हम इसको अपनी जो स्लीव हमने कट की हुई थी उसके ऊपर रखेंगे। ये देखिए अब जो है अपनी जो स्लीव है उसको लेंगे। इसके ऊपर आपको मार्किंग करनी होगी सेंटर के लिए। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर मार्किंग कर लेते हैं नीचे वाली साइड, ताकि हमारा डिज़ाइन बिल्कुल सेंटर में आए। एक मार्किंग कर लेते हैं ऊपर वाले सेंटर की तरफ। और ये डिज़ाइन था इसको बिल्कुल अच्छे से इसका भी सेंटर में ही हम इसको रखेंगे।
देखिए यहाँ है इसका सेंटर, तो ये वाला पॉइंट इस वाले से मिलना चाहिए। यहाँ साथ ही ऊपर भी सेम तरीके से आपको मार्क करना है। जो ये वाला पोर्शन है देखिए इसका सेंटर है, तो ये इसके साथ मिलना चाहिए। तो इसके लिए क्या करेंगे, बीचों बीच इसके एक बड़े पैर वाली सिलाई लगा लेंगे ताकि हमारा डिज़ाइन जो है अच्छे से सेंटर में ही आए। ये सिलाई हम बाद में हटा सकते हैं। ये देखिए अब यहाँ से अंदर से पूरे पोर्शन में आपको सिलाई लगानी है और ये काफ़ी टाइम लगेगा इसमें लगाने में, तो इसलिए थोड़ा सा वीडियो को फास्ट कर लेते हैं ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। यहाँ दोनों साइड से इसको पहले एडजस्ट कर लीजिए ताकि जब हम अंदर से सिलाई लगाएं तो ये हमारे बिल्कुल फिक्स रहें। अब यहाँ से सिलाई लगाना शुरू कर लेंगे। यहाँ पर आपको छोटे पैर वाली सिलाई ही लगानी है। हर एक जो कॉर्नर है उसमें बिल्कुल अच्छे से सिलाई को लेकर जाना है। जब भी आप घुमाएं इस तरह से तो जो आपकी नीडल है वो फैब्रिक के अंदर होनी चाहिए, यानी कि नीचे की तरफ होनी चाहिए। देखिए जैसे अब मैंने घुमाया है तो नीडल अंदर की तरफ है। इससे क्या होगा, आपके जो बड़े वाले सिलाई नहीं आएगी इसमें और इसके साथ ही बिल्कुल डिज़ाइन अच्छे से निकलेगा। यहाँ भी आपको ऐसे ही करना है। जो कॉर्नर्स है उन पर ख़ास ध्यान रखिएगा, कॉर्नर्स को बिल्कुल अच्छे से सिलना है। पूरे में हम ऐसे ही डिज़ाइन बना लेंगे। काफ़ी मेहनत से आपके लिए काम कर रहे हैं फ्रेंड्स, इसलिए उम्मीद करते हैं आप हमारे साथ ऐसे ही बने रहेंगे, आपका सपोर्ट हमारे साथ बना रहे। इसके साथ ही मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी बता सकती हूँ, जो हमारी इंस्टाग्राम आईडी है वो maitri boutique six zero three three है। लिंक जो डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। वहाँ पर क्या है कि मैं आपके लिए बहुत सारी पोस्ट डालती हूँ designs को लेकर भी, sleeve design, नेक डिज़ाइन, वहाँ से आपको बहुत सारे आइडियाज़ मिल सकते हैं। इसके साथ ही शॉर्ट वीडियो भी अपलोड करते हैं, तो आप चाहते हैं तो उनको चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए बीच में से इस तरह से आपको इसको लेना है और फाइनली ये वाला लास्ट और हमारी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब हम इसकी करेंगे cutting. तो देखिए cutting को बिल्कुल ध्यान से करना है। लगभग टू पॉइंट्स का इसमें हमने मार्जिन छोड़ा हुआ है। कोई भी सिलाई है आपकी जो नहीं कटनी चाहिए, बिल्कुल ध्यान से करेंगे। यहाँ बीच में से भी पहले इसको इस तरह से कट कर लीजिए ताकि आपको इसको कट करने में आसानी रहे। दो पोर्शन में डिवाइड हो गया है तो अब आप इसको इजीली कट कर सकते हो।
सिलाई के साथ साथ मैं आपको काफ़ी टिप्स भी बताती रहती हूँ जो आपकी किसी भी तरह की ड्रेस बनाए उसमें काम आएंगी। तो उम्मीद करते हो आपको हमारा काम पसंद आएगा। कि अब इस वाले पोर्शन को सभी को अच्छे से कट कर लेते हैं। इनके अंदर हम अब छोटे छोटे कट लगाने होंगे ताकि ये अच्छे से निकल कर आ सके, नहीं तो ये बिल्कुल भी अच्छे से निकल कर नहीं आएंगे। तो इसलिए बिल्कुल सभी में आपको छोटे छोटे कट लगाने हैं, बिल्कुल छोटे छोटे। ध्यान रखिए जो सिलाई है वो ना कटे, बिल्कुल ध्यान से लगाएंगे। आप चाहें तो यहाँ छोटे वाले सीजर का यूज भी कर सकते हो। अब देखिए इसको कट लगाने के बाद इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है और इस तरह से हल्के हल्के निकाल देंगे। पहले हाथ से आपका जितना निकले निकाल दीजिए। उसके बाद कोई हल्की नुकीली चीज़ ले लीजिए और उसकी मदद से इसको निकाल कर बिल्कुल अच्छे से इसके ऊपर प्रेस करेंगे। तो देखिए कितने सुंदर ये निकल कर आ जाएंगे। आप चाहें तो इस डिज़ाइन को प्लाजो के लिए या फिर नेक के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो ये तरीका। तो देखिए इसको अच्छे से हम इतना निकलने के बाद किसी नुकीली चीज़ से निकालेंगे, उसके बाद हम इसको प्रेस कर लेंगे। तो प्रेस करने के बाद देखिए इस तरह से निकल कर आ जाएंगे। आपने देख सकते हैं कितनी अच्छी फिनिशिंग इसमें आई है, बहुत ही बेहतरीन लगेगा बनाने के बाद ये। तो ये बीच वाले जो पोर्शन है इनमें भी हमें कुछ लगाना होगा ताकि ये ज्वाइन हो सके। तो इसके लिए मैं यूज कर रही हूँ इस तरह के बटन्स का। आपके पास अगर लूप्स हैं, बटन्स नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप यहाँ पर लूप्स बनाकर भी ज्वाइन कर सकते हो। देखिए इसको किस तरह से लगाना है, यहाँ से सुई धागे से हम धागा निकालेंगे, इस बटन को यहाँ पर लगाएंगे और इस तरफ इसको निकाल देंगे, यानी कि उल्टी वाली साइड हम इसको लगाएंगे। बाजू को पलट लीजिए और अब तीन चार बार इसी में से आपको निकाल लेना है धागे को और टाइट करते जाना है। तीन चार स्टिच के बाद जो ये धागा है बिल्कुल अच्छे से टाइट हो जाएगा और जो बटन है वो भी अच्छे से फिक्स हो जाएगा। देखिए यहाँ पर अब एक नोट लगा लेते हैं। धागे को कट कर लीजिए। देखिए कितने अच्छे से ये यहाँ पर फिक्स हो गया है, बहुत ही खूबसूरत भी लग रहा है मैचिंग कलर कॉम्बिनेशन के साथ। बाकी सभी बटन को भी लगा लेते हैं और फाइनली आपको दिखाते हैं कैसा बना है ये डिज़ाइन। तो आप देख सकते हो सभी बटन्स को हमने लगा दिया है और कितना प्यारा ब्यूटीफुल लग रहा है ये। आप कमेंट में बताओ कैसा लग रहा है। उम्मीद करती हूँ पसंद आया होगा।
आपको कोई stitching से रिलेटेड कोई और भी डाउट है तो उसके लिए भी आप हमें कमेंट कर सकते हो। हम आपको सभी तरह के ड्रेसेस सिखाते भी हैं, डाउट्स भी लेते हैं और आपके लिए बेहतर डिज़ाइन आइडिया भी लेकर आते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नई वीडियो में। इसके साथ आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आप नए जुड़ रहे हैं हमारे साथ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना मत भूलिएगा। बाय बाय फ्रेंड्स, अपना ध्यान रखिएगा।